नमस्कार दोस्तों, मैं Manoj Jaiswal आपका इस वीडियो में तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में डिस्कशन करने जा रहे हैं टर्म इंश्योरेंस की। जी हां, अगर आप इंश्योरेंस की बात सोचते हैं वो भी लाइफ के बारे में, तो सबसे पहले ही एडवाइस दी जाती है कि आपको अपना टर्म इंश्योरेंस लेना जरूरी है। टर्म इंश्योरेंस लेकर ही कोई आप फर्दर इन्वेस्टमेंट की तरफ जाना चाहिए। तो टर्म इंश्योरेंस में कौन सा बेस्ट रहेगा आपके लिए टर्म इंश्योरेंस, इस वीडियो के अंदर आपको पता लगने वाला है, तो वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। बाकी इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं एलआईसी के तीन टर्म इंश्योरेंस प्लान के बारे में, जिसमें सबसे पहले आता है एलआईसी का Jeevan Amar प्लान, दूसरा है एलआईसी का टेक टर्म प्लान और तीसरा है एलआईसी का Jeevan Kiran plan. Jeevan Kiran plan को इसलिए लिया गया क्योंकि काफी लोगों की रिक्वायरमेंट्स आती है और कमेंट आते हैं कि हमको कोई ऐसा प्लान बताइए जो प्राइवेट कंपनीज के अंदर जैसा कि अवेलेबल है रिटर्न ऑफ परचेज प्राइस, जो हम प्रीमियम पे कर रहे हैं उसके अंदर जो हम प्रीमियम पे कर रहे हैं अगर कुछ नहीं होता तो रिटर्न में पैसा मिल जाए। इस चीज को दिमाग में रखते हुए Jeevan Kiran को भी इस वीडियो के अंदर डाला गया है, जो कि हमारी एलआईसी की three best term insurance plan की वीडियो कहलाती है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपके पास टाइम टू टाइम पहुंचती रहे। तो चलिए चलते हैं, समझते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ कि इन तीनों ही प्लान में क्या-क्या खासियत है, क्या-क्या एग्जाम्पल के साथ समझेंगे तो क्या-क्या हमारे को बेनिफिट मिलने वाले हैं, और आखिरी में ये समझ पाएंगे कि कौन सा प्लान आपके लिए बेस्ट है।
तो अब आप आ चुके हैं मेरी कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर, जहां पे हमने प्रेजेंटेशन खोल रखी है three best term insurance plans की। जी हाँ, भारतीय जीवन बीमा निगम के जो तीन टर्म इंश्योरेंस प्लान है, तीनों के बारे में इस प्रेजेंटेशन के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसे इसके पेज पे आपको दिख भी रहा होगा, योर लाइफ मैटर्स। इसका मतलब ये है कि आपकी लाइफ बहुत मैटर करती है आपके लिए, आपके परिवार के लिए और आपके चाहने वालों के लिए। तो प्लीज़ अपना टर्म इंश्योरेंस जरूर कराएं। बाकी कौन कौन से प्लान है, Jeevan Amar है, Jeevan Kiran है और एलआईसी का टेक टर्म है। इन तीनों में से कौन सा बेस्ट है, क्या स्पेसिफिकेशन है, कंप्लीट डिटेल हम समझने जा रहे हैं इसके अंदर। देखिए, जैसे Jeevan Amar देखिए लेफ्ट साइड पे है, Jeevan Kiran मिडल में है और जीवन एलआईसी का टेक टर्म जो है राइट साइड पे बिल्कुल कॉर्नर पे डाला हुआ है हमने। तो आपको डिटेल में समझ में आएगा। टेबल नंबर आपके सामने दिख रहे होंगे, Jeevan Amar का है 955, Jeevan Kiran का है 870 और टेक टर्म का है 954। वहीं पे पॉलिसी टर्म की बात करी जाए तो Jeevan Amar जो है मिनिमम 10 साल के लिए और मैक्सिमम 40 साल के लिए मिलता है। इसी तरीके से Jeevan Kiran भी और टेक टर्म भी। अगर बात करी जाए प्लान टाइप की तो Jeevan Amar और tech term pure term insurance plan है, बट Jeevan Kiran एक ऐसा प्लान है जिसके अंदर लाइफ इंश्योरेंस के साथ रिटर्न ऑफ परचेज प्राइस भी मिल जाता है। मतलब आप जो प्रीमियम पे कर रहे हैं वो भी आपको वापस मिल जाता है। क्यों? क्योंकि अभी तक एलआईसी के पास ऐसा कोई प्लान नहीं था, बट इसकी रिक्वायरमेंट काफ़ी आ रही थी। मार्केट में जो कंपटीशन है वहाँ पे भी रिटर्न ऑफ परचेज प्राइस वाले ऑप्शंस बहुत थे, तो इस प्लान को बीच में डाला गया। और मैं इसको इसमें साथ में इसलिए लेके चल रहा हूँ ताकि आप कंपेयर कर पाएंगे कि Jeevan Kiran बेस्ट है या Jeevan Amar बेस्ट है या LIC tech term plan best है। बाकी अगर हम बात करें प्रीमियम पेइंग टर्म की, तो Jeevan Amar और टेक टर्म के अंदर रेगुलर, लिमिटेड और सिंगल प्रीमियम तीनों ही ऑप्शंस अवेलेबल हैं, बट Jeevan Kiran के अंदर रेगुलर प्रीमियम और सिंगल प्रीमियम ही अवेलेबल है, लिमिटेड प्रीमियम का ऑप्शन उसके अंदर नहीं डाला गया है। एज ऑफ एंट्री तीनों ही प्लान के अंदर 18 साल रखी गई है और मैक्सिमम भी 65 साल ही रखी गई है। वहीं पे सम एश्योर्ड की बात करें तो सम एश्योर्ड डिफर करता है तीनों ही प्लान के अंदर। Jeevan Amar के अंदर मिनिमम 25 लाख रुपए है, Jeevan Kiran के अंदर 15 लाख रुपए है और टेक टर्म के अंदर 50 लाख रुपए मिनिमम है। मतलब अगर 50 लाख से कम का प्लान लेना है टर्म इंश्योरेंस तो आपको टेक टर्म नहीं मिल सकता है।
पच्चीस लाख से कम लेना है तो Jeevan amar नहीं मिल सकता है। हाँ, मैक्सिमम की बात करें तो तीनों में ही कोई लिमिट नहीं है, तो ये बेस्ट चीज़ है इसके अंदर। अब बात करें मैच्योरिटी एज, मतलब कम से कम कितने समय का प्लान ले सकते हैं, तो Jeevan amar अट्ठाईस, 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 तीनों अट्ठाईस साल रखे गए हैं। मैच्योरिटी एज मैक्सिमम जो है, मतलब कितने से ऊपर प्लान नहीं ले सकते, तो अस्सी साल से ऊपर तीनों ही प्लान नहीं ले सकते हैं हम। Premium mode monthly, quarterly, half yearly. तो अगर बात करें Jeevan amar के अंदर half yearly, yearly option available है और सिंगल प्रीमियम। Jeevan kiran के अंदर हाफ ईयरली, ईयरली और सिंगल प्रीमियम। टेक टर्म के अंदर भी हाफ ईयरली और ईयरली और सिंगल प्रीमियम, मतलब तीनों ही प्लान के अंदर ये ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे। अब बात करते हैं सम एश्योर्ड ऑप्शंस की। तो Jeevan amar के अंदर एक है लेवल सम एश्योर्ड, एक है इंक्रीजिंग सम एश्योर्ड। Jeevan kiran के अंदर लेवल सम एश्योर्ड है और टेक टर्म के अंदर भी लेवल सम एश्योर्ड और इंक्रीजिंग सम एश्योर्ड दोनों ही ऑप्शंस अवेलेबल है। इंक्रीजिंग सम एश्योर्ड का मतलब ये हो गया कि आने वाले समय में इन्फ्लेशन को देखते हुए आपका सम एश्योर्ड भी बढ़ता रहेगा, आपके जो सम एश्योर्ड है उसके हिसाब से। बाकी ग्रेस पीरियड जो है आपको Jeevan amar में तीस दिन का मिल जाता है और टेक टर्म में भी और Jeevan kiran के अंदर भी तीस दिन का मिल जाता है। लोन जी अमर और टेक टर्म के अंदर नहीं मिलेगा, बट Jeevan kiran के अंदर दो साल बाद लोन अवेलेबल है। अब बात करते हैं सरेंडर वैल्यू की। Jeevan amar और टेक टर्म के अंदर सिर्फ सिंगल प्रीमियम और लिमिटेड प्रीमियम के अंदर ही अवेलेबल है और Jeevan kiran के अंदर तो सारे ऑप्शंस के अंदर अवेलेबल है, बट दो साल बाद अवेलेबल है। डेथ बेनिफिट की बात करी जाए तो डेथ बेनिफिट का ऑप्शन ये होता है कि आप नॉमिनी को चाहते हैं तो लमसम या इंस्टॉलमेंट में या लमसम प्लस इंस्टॉलमेंट, इन तीनों में से किसी एक का चुनाव कर सकते हैं। तीनों ही ऑप्शंस आपको तीनों प्लान के अंदर मिल जाते हैं। डेथ सेटलमेंट जो है आपको सिर्फ पांच साल की मिलेगी तीनों ही प्लान के अंदर। सेटलमेंट का मतलब होता है इंस्टॉलमेंट। अगर बात करें मैच्योरिटी सेटलमेंट, तो मैच्योरिटी Jeevan amar और टेक टर्म में तो है ही नहीं, बट Jeevan kiran के अंदर है तो उसको पांच साल के लिए आप सेटल कर सकते हैं। आगे मैच्योरिटी बेनिफिट की बात करें तो Jeevan amar के अंदर मैच्योरिटी नहीं है, टेक टर्म के अंदर ही मैच्योरिटी नहीं मिलेगी आपको। Jeevan kiran के अंदर मैच्योरिटी मिलती है आपको, कितनी मिलती है, जो आपने टोटल प्रीमियम पे कर रखा है, चाहे सिंगल प्रीमियम, चाहे लिमिटेड प्रीमियम, चाहे रेगुलर प्रीमियम, जो भी प्रीमियम आपने पे कर रखा है वो टोटल प्रीमियम जो पे कर रखा है वो आपको मिलता है। उसके अंदर से सिर्फ आपने जो राइडर ले रखे हैं वो राइडर वापस कट जाते हैं और कोई टैक्सेस पे कर रहे हैं तो वो कटने के बाद जो बैलेंस अमाउंट बचता है वो आपको वापस कर दिया जाता है अगर पॉलिसी टर्म कंप्लीट हो जाती है उस समय भी। अगर अब बात करें इनकम Tax बेनिफिट की, तो तीनों ही प्लान इनमें आपको इनकम टैक्स का बेनिफिट मिलता है, बट Jeevan kiran जो है ट्रिपल ई कैटेगरी के अंदर है, जिसके अंदर आपको मतलब जो रिटर्न मिल रहा है वो भी टैक्स फ्री मिल रहा है। अगर बात करें एडिशनल राइडर की, तो Jeevan amar और एलआईसी के टेक टर्म प्लान के अंदर एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर, जिसके थ्रू अपना एक्सीडेंट का कवरेज आप डबल कर सकते हैं। बट Jeevan kiran के अंदर दो ऑप्शनल राइडर है, accidental death and disability rider और एक्सीडेंट बेनिफिट राइडर। इन दोनों में से किसी एक का आप चुनाव कर सकते हैं इस प्लान के अंदर। तो ये तो होगी बेसिक डिटेल और कौन कौन ये प्लान ले सकता है। अब समझते हैं कि इन तीनों ही प्लान के बीच में कंपैरिजन क्या है। तो देखिए, हमने एज ले रखे तीस साल, एक करोड़ का सम एश्योर्ड ले रखा है इसके अंदर। Life insurance natural risk cover एक करोड़ रुपए है और एक्सीडेंटल रिस्क कवर भी एक करोड़ रुपए का तीनों ही प्लान में। पॉलिसी टर्म दोनों तीनों में ही तीस साल ले रखी है हमने, तो साठ साल तक के लिए कवरेज हो गई। प्रीमियम पेइंग टर्म भी रेगुलर ले रखा है, तीस साल ही प्रीमियम पे करना है। तो देखिए ईयरली प्रीमियम में कितना फर्क आ रहा है। Jeevan amar में दे रहे हैं आप इक्कीस हजार चार सौ सत्रह रुपए, एलआईसी के टेक टर्म प्लान में दे रहे हैं बीस हजार चार सौ अठहत्तर रुपए और Jeevan kiran प्लान के अंदर दे रहे हैं बयालीस हजार आठ सौ एक रुपए। ऑलमोस्ट डबल पैसा दे रहे हैं Jeevan kiran के अंदर।
टोटल प्रीमियम पे किया आपने छह लाख बयालीस हज़ार रुपये Jeevan Amar में, Jeevan Kiran में करा बारह लाख चौरासी हज़ार रुपये और LIC Tech Term में दिया आपने छह लाख चौदह हज़ार रुपये, जिसके एवरेज में आपको क्या मिल रहा है, लाइफ इंश्योरेंस मिल रहा है एक करोड़ रुपए का, फाइनेंशियल सिक्योरिटी मिल रही है एक करोड़ रुपए की। अब इन केस जो तीस साल कंप्लीट हो गए, साठ साल जो पर्सन है वो जी गया, उसके बाद इकसठवें साल जब वो लाइव रहेगा तो उस समय उसको एल आई सी की तरफ से क्या मिलेगा इन तीनों ही प्लान के अंदर। Jeevan Amar प्लान आपका बंद हो जाएगा और वहां पे एल आई सी और आपका जो एग्रीमेंट है क्लोज हो जाएगा। टेक टर्म में भी सेम होगा, बट Jeevan Kiran जो है बंद तो होगा, एग्रीमेंट तो क्लोज होगा, बट जो भी आपने प्रीमियम पे करा है, मतलब जो मैंने अमाउंट लिखा है विदाउट टैक्सेस है और विदाउट राइडर है, तो विदाउट टैक्स और विदाउट राइडर जो अमाउंट है वो आपको एज इट इज वापस कर दिया जाएगा बारह लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये Jeevan Kiran के अंदर। तो इसीलिए इसको बोला जाता है रिटर्न ऑफ परचेज प्राइस, यहाँ पे आपको दे दिया जाएगा। तो देखिए अब आपको डिसाइड करना है कि आपको Jeevan Amar लेना है, LIC Tech Term लेना है या Jeevan Kiran लेना है। अगर आप प्योर टर्म इंश्योरेंस में जाना चाहते हैं तो प्योर टर्म इंश्योरेंस के लिए आपका दो ऑप्शन, Jeevan Amar और टेक टर्म। Jeevan Amar में एक बेनिफिट आपको ये मिलता है कि यहाँ पे आपको एक एजेंट मिल जाता है जिसके थ्रू आप पॉलिसी को लेते हैं और he can help you, ही और शी कैन हेल्प यू कि आपको कहाँ पे किस तरह के फॉर्म भरने हैं, अगर कोई क्लेम आता है तो उस समय सपोर्ट करने के लिए, पेमेंट जमा करने के लिए, हर चीज़ों के लिए। टेक टर्म के अंदर आपको ऑनलाइन पॉलिसी लेनी पड़ती है, ऑफलाइन पॉलिसी अवेलेबल ही नहीं है, तो आपको ऑनलाइन जाके लेनी पड़ती है और ये डायरेक्ट ब्रांच से कनेक्टेड होती है। Jeevan Kiran भी आपको ऑफलाइन मिल जाती है और ऑनलाइन दोनों मिल जाएगी। बट हाँ, फ़र्क इतना है कि Jeevan Kiran में आप डबल प्रीमियम पे कर रहे हैं। अगर आपकी और भी इन्वेस्टमेंट आपने कर रखी है अलग जगह पे और आप सिर्फ इंश्योरेंस देख रहे हैं तो Jeevan Amar और टेक टर्म में से देख सकते हैं। और अगर आपके पास सोच रहे हैं कि मेरे को जो पैसा जमा कर रहा हूँ वापस मिलना चाहिए तो Jeevan Kiran is the best option. बाकी डिसीजन आपका होगा। क्यों? क्योंकि आप देखिए एक करोड़ रुपए के लिए आप इक्कीस हज़ार देना चाहते हैं या बयालीस हज़ार देना चाहते हैं, आपकी इच्छा है। आप चाहते हैं आपको एक सपोर्टिंग हेड मिले, उसके लिए आप इक्कीस हज़ार देना चाहते हैं, या आप खुद सेल्फ इक्विप्ड हैं, आप इतने समझदार हैं कि खुद सब कुछ संभाल सकते हैं, आपके जो नॉमिनी रहेंगे इतने समझदार हैं, सब कुछ कर सकते हैं, खुद ही भागदौड़ कर सकते हैं, तो बीस हज़ार दे के भी आप इसको ले सकते हैं। बेस्ट तीनों ही प्लान है अपनी अपनी कैटेगरी के अंदर। अब आपका डिसीजन रहेगा कि आपको कौन सा प्लान लेना है। बाकी ये प्रीमियम की जो, बाकी ये जो प्रेजेंटेशन है यहाँ पे आके जो है कंप्लीट हो जाती है। एंड में मैं सिर्फ इतना बोलूंगा प्रेजेंटेशन खत्म करने के बाद कि आपके लव और सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थी complete information about Jeevan Amar, Jeevan Kiran और एलआईसी का टेक टर्म प्लान। तो आपको ये प्लान कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में आके जरूर कमेंट करें। बाकी आपका कोई फीडबैक है तो प्लीज कमेंट बॉक्स का जरूर यूज करिए। अगर आप चाहते हैं कि किसी और प्लान को भी हम इस तरह की comparison video में डालें तो कमेंट बॉक्स का यूज करिए, क्योंकि हम आपके कमेंट्स को जरूर देखते हैं और उसके ऊपर एक्शन जरूर लेते हैं। बाकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिए। बाकी अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अंत में इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।